देखें इस सैसीरी सी वात है कानून सीय का जो कानून आया है उसमें ये लिखा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगला देश में रहने वाले अल्प संख्यक वहां जो माइनॉरिटीज हैं वो माइनॉरिटीज को हमारे देश के अंदर नागरिता दी जाएगी वहां पे लगबग धाई से तीन करोड माइनॉरिटीज हैं तीनों देशों के मिलाके अगर उनमें वो बहुत गरीब देश हैं अगर ऐसे हमने अपने दर्वाजे खोल दिये उनके लिए देश के दर्वा को जॉब्स कहां से देंगे नौकरियां कहां से देंगे घर कहां से आएंगे तो जाहिर तोर पे जो नौकरियां और जो रोजगार हमारे बैच्चों को मिलने चाहिए वो रोजगार तो वो ले जाएंगे और जो इतने सारे इतनी भारी हम तो दर्वाजे खोल रहे हैं इतन गरीब लोग उठके मैं हिसाब लगा रहा था गर एक डेड़ करोड लोग भी आ गए आजादी के बाद 1947 में जितना बड़ा माइग्रेशन हुआ था उससे कहीं ज्यादा बड़ा माइग्रेशन इस एक C.A. के कानून से होने जा रहा है आपके घर के पास मैं पूछना चाहता हूँ देश के लोगों से अगर आपके घर के पास पाकिस्तानी आके जुगी लगा के बैड़ गए आप पसंद करोगे कितने लोग पसंद करेंगे बांगला देश से पाकिस्तान से अगर जुगी लगा के आपके पता नहीं वो कौन लोग हैं सारी कानून विवस्था चर्मरा जाएगी चोड़ियां डकेतियां बलातकार बढ़ेंगे हमारे देश के अंदर पूरी कानून विवस्था और पता नहीं कैसे कैसे लोग आएगे सुरक्षा विवस्था, हमारे देश की सुरक्षा विवस्था का क्या होगा चारे तरफ दंगे भाल जाएंगे ये क्यों लाएगे हैं कानून बता रहे हैं बीजेपी केवल अपना vote bank बनाना चाहती है एक डेड़ करोड लोगों को लाके और अपना बीजेपी अपना vote bank बनाना चाहती है हमें दूसरे देशों से सीख लेनी चाहिए UK ने भी ये किया था कैनेडा ने भी ये किया था कैनेडा ने जो आया उसको देदी नागरिकता आज देखो कैनेडा का क्या आल हो रहा है वहाँ पे पूरी कानून वेस्था चर्मारा चुकी है वहाँ की एकनामी चर्मारा चुकी है अब उन्होंने रोक लगाई है कि और उनको नहीं लेंगे हमारे देश के लोग तो देश छोड़ छोड़ के जा रहे है ग्यारा लाख लोग हमारे देश के व्यापारी और द्योग पती पिछले दस साल में देश छोड़के चले गए क्यूं? क्योंकि वो बीजेपी की अत्याचार और बीजेपी की नीचों से तंग आ गए लाना है तो उनको लाओना पैसे वालों को लेकिया हो जो हमारे देश में आके पैसे से फैक्टरी खोलेंगे वेपार चलाएंगे हमारे बच्चों को रोजगार मिलेंगे आज पास के पाकिस्तान के बंगला देश के अफगानिसान सारे गरीबों को पकड़ पकड़े के हमारे देश में कम गरीबी है क्या पहले हमारे देश की गरीबी तो दूर कर लो